पितृगणाय विद्महे जगत धारिणी धीमहि तन्नो पितृयो प्रचोदयात्। नमस्कार। सर्वपितृ अमावस्या का हिंदुओं में बहुत महत्व है। इस दिन पर लोग अपने पूर्वजों की पूजा करते हैं। गरुड़ पुराण के अनुसार यह वह समय है जब पूर्वज पृथ्वी पर आते हैं और लोगों को अपने पूर्वजों के नाम पर ब्राह्मणों को भोजन, कपड़े और धन का दान करते हैं। साथ ही उनके नाम से तर्पण करते हैं जिससे उन्हें मोक्ष प्राप्त हो सके। हिंदू धर्म में अमावस्या का धार्मिक और आध्यात्मिक बड़ा महत्व है। वहीं अगर ये पितृपक्ष के दौरान आए तो इसका महत्व और भी ज्यादा बढ़ जाता है। यह अमावस्या पितरों की पूजा के लिए समर्पित है। सर्वपितृ अमावस्या को महालया अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है, जो पितृपक्ष के समापन का प्रतीक है। इस साल सर्वपितृ अमावस्या कब मनाई जाएगी? इसकी डेट को लेकर लोगों के मन में थोड़ी कंफ्यूजन बनी हुई है, तो चलिए इस कंफ्यूजन को हम यहाँ दूर करते हैं और इसकी सही तिथि और समय बताते हैं। एक या दो अक्टूबर कब है सर्वपितृ अमावस्या? हिंदू पंचांग के अनुसार आश्विन माह की अमावस्या तिथि 1 अक्टूबर 2024 को रात्रि नौ बजकर उनतालीस मिनट पर शुरू होगी। वहीं इसका समापन 3 अक्टूबर 2024 को रात्रि बारह बजकर अठारह मिनट पर होगा। पंचांग को देखते हुए सर्वपितृ अमावस्या बुधवार 2 अक्टूबर को मनाई जाएगी। इस दिन को कई मायनों में महत्वपूर्ण माना जाता है। इस दिन पितरों के लिए किया गया तर्पण उन्हें मोक्ष प्रदान करता है। सर्वपितृ अमावस्या शुभ मुहूर्त। कुतुप मुहूर्त ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से बारह बजकर चौंतीस मिनट तक। रोहिण मुहूर्त बारह बजकर चौंतीस मिनट से तेरह बजकर इक्कीस मिनट तक। तर्पण करने की विधि। पितृपक्ष के दौरान तर्पण करने के लिए एक योग्य पुजारी अपनी जानकारी से बताते हैं कि पूर्वजों का तर्पण करते समय दक्षिण दिशा की ओर मुख करें। इसके बाद तीन मुट्ठी का उपयोग करके अपने अंगूठे और पहली उंगली के मध्य भाग से जल अर्पित करें। तर्पण के लिए कुश, अक्षत, जौ और काले तिल का उपयोग करें। इसके बाद पितरों के प्रार्थना मंत्र ओम आगच्छन्तु मे पितर एवं ग्रहंतु जलांजलिम का जाप करें। जौ और कुश से ऋषियों के लिए तर्पण करें। इसके पश्चात उत्तर दिशा की ओर मुख करके जौ और कुश से मानव तर्पण करें। पितृ गायत्री मंत्र का करें जप। पितृ गायत्री मंत्र ओम देवताभ्यः पितृभ्यश्च महायोगिभ्य एव च नमः स्वाहाय स्वधाय नित्यमेव नमो नमः। तर्पण करते समय पितृ गायत्री मंत्र का जप जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से पितृ प्रसन्न होते हैं।
साथ ही सुख समृद्धि का आशीर्वाद प्रदान करते हैं। सर्वपितृ अमावस्या पर क्या न करें। सर्वपितृ अमावस्या पर ब्राह्मणों को भोजन कराने और दान देने का बड़ा महत्व है। इस दिन ब्राह्मण को भोजन कराने या दान देने से पुण्य मिलता है, लेकिन चरित्रहीन, रोगी या मांस खाने वाले व्यक्ति को श्राद्ध कर्म में नहीं बुलाना चाहिए। सर्वपितृ अमावस्या पर चना, हरी सरसों के पत्ते, जौ, मसूर की दाल, मूली, लौकी, खीरा और काला नमक न खाएं। सर्वपितृ अमावस्या पर अपने घर आने वाले किसी भी जीव या अतिथि का अनादर नहीं करना चाहिए। इससे आपके पितर आपसे नाराज हो सकते हैं। सर्वपितृ अमावस्या महत्व। सर्वपितृ अमावस्या का हिंदू धर्म में विशेष महत्व है, क्योंकि इस दिन पितरों की विदाई की जाती है। इसे पितृ विसर्जनी अमावस्या भी कहा जाता है। इस दिन वह लोग खासकर पूजा कराते हैं जिनकी कुंडली में पितृ दोष होता है। पितृ दोष होने से विवाह होने में देरी, दाम्पत्य जीवन में दिक्कत, संतान होने में बाधा, करियर में परेशानी होती है। इसलिए इस दिन पितरों अर्थात अपने पूर्वजों के नाम से पिंडदान और तर्पण किया जाता है, जिससे वह प्रसन्न होकर आशीर्वाद प्रदान करें। मान्यता है कि इस तिथि पर पितृ पुनः पितृ लोक को जाते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। प्लीज।